डियर स्टुडेंट्स ओर टुडेज वरीज रिफ्रेश्मेंट चैनी स्पेलिंग छे र-e-f-r-e-s-h-m-e-n-t रिफ्रेश्मेंट नो गुजरातियर्द छे नास्तो आ शब्द एक नावन एटले के संग्या छे आवो जो ये नीचना त्रोंड फोटोज मा कोने कोने रिफ्रेश्मेंट एटले के नास्तो करता बतावामा आप यूज शे इन फर्स्ट इमेज जेटालाल एटिंग जलेबी ने फापडा खाता इन सेके इमेज गर्ल्स एटिंग सलाड इन रिफ्रेश्मेंट एटले के छोकरियो सवार सवार मा नास्ता मा फिट रेवा माटे सलाड खाता इन फर्ड इमेज एटिंग पाव बाजी आण वडा पाव बिफाव गोईंग टो ओफिस अले इन दो मानिंग ऑन दो स्ट्रीट इटले के कर्मचारियो सवारे सवारे ओफिस मा जल्दी जदी वक्ते नास्ता मा रस्ता पर पाव बाजी आने वडा पाव खाता आओ लिंक टू रिमेंबर मा रिफ्रेश्ट मेंट ने याद राखवा फ्रेश्थाव माटे पिता चाईनू धारन जोईए सवार सवार मा फ्रेश्थाव माटे बधा रिफ्रेश्च्मेंट मा बिस्किट साथे चा पीए छे विडियो ने पॉस करीने आ स्लाइट थोड़ू ध्यानती जोजो केमके आ स्लाइट ने वाजवानी नाई पण गहराईती विचारवानी समझवानी अने याद राखीने प्रेक्टिकली तमारा स्पिकिंग के राइटिंग मा अपलाई करवानी जरू छे आओ, रेफेश्मेंट वर्ड नुँ इंगलीश मीनिंग चोहिए अलाइट, स्नाख, ओर ड्रिंक आँ, रेफेश्मेंट वर्ड नी फैमिलीली चोहिए फर्स छे फ्रेश जे एक अड्जेक्टिव छे अनि बेज वर्ड छे येना बची छे refresh, येना बची refresher, refreshed, refreshing आने लास माँ छे refreshment जे एक noun छे आने आपना आजनो वर्ड पॉन छे आउ रिफ्रेश्मेंट वर्ड ना सिननिम्स एटले के समानार्ती शब्दो जोईए पर्स छे snack, बची bite आने tidbit आउ विडियो क्लिप मां के विर्ड पे रिफ्रेश्मेंट वर्ड ना व्योग थयोचे, ये आपने चोईए आओ, विडियो क्लिप मा कहे लो इंग्ली संटेंश हो ये जेनों गुजनाती भाशांतर थाई छे ये वात मने साउती वधारे सारी जे याज छे के ते तेने एउ कही हतू के अहीं कोईने नास्तो जोई है अने आमें जेटला चकराव त्या हाता ये बद्धाश नास्तो खाव माटे तैयार थाई गया आज ना क्वीज माँ नीचा आपेला चार ओप्शनस माँ थी कई जग्याए तमने रिफ्रेश्मेंट मडे छे ते तमने के वानूँशे अनू साच्चों सरू तमने कालने वीडियो माँ आपीस अने आपना यसे ना वर्ड जैगरी ना क्यूश जों सरहतू C. शुगर केन तो आपनो ओपन चैलेंजो तो खबरा जासे पक्त वीडियो जो इनकी देवानो ना थि यौव तो त्राइट दोर्ड टूस्ते वर्ड प्रॉपज पर्पली विद विद 5 बीपल पीपल इनूश प्रॉपिकिंग And as you know, we guarantee you that you will remember its meaning and its usage for lifetime. Thank you and have a nice day. Stay happy and keep speaking a little English every day. See you tomorrow with a new word.